नमस्कार दोस्तो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि अगर आप फोन पे एप्लिकेशन को इस्तिमाल करते हो और यहाँ पे आपने कोई ट्रांजेक्शन किया है तो उसमें एक ट्रांजेक्शन आईडी आई होगी तो आप उस ट्रांजेक्शन आईडी को कैसे चैक कर सकते हैं आईए जानते हैं सबसे पहले आप फोन पे एप्लिकेशन को ओपन कर लीजिए और आप इसको ओपन कर लीजिए कुछ ही इस तरीके से नीची के तरह आपको मिलेगा history आपको history पर touch करना है history पर touch करने के बाद यहाँ पर आपको जो भी transaction होंगे आ जाएंगे तो आप wallet transaction देख लेजी जिसका आप transaction ID जानना चाते हैं तो यहाँ पर नरेश कुमार वैक्ति को मैंने 24 रुपे भेज़ेते हुआ में तो मैं इसकी transition ID जानना चाहता हूँ तो मैं इस पर touch करूँगा और इस पर touch करने के बाद सबसे उपर ही आपको मिल जाएगा transaction ID तो मैंने इसे blur कर रखा है privacy के लिए ऐसे आप पता कर सकते हैं और यहां से आप copy भी कर सकते हैं इसके अलावा अगर आप और भी जानना चाहते हैं दूसरे लोगों की तो आपको उस transaction पर click करना है और आप असाने से जान पाओगे तो ऐसे आप इसे use कर सकते हो और अगर आपको वीडियो पसंद आई है वीडियो को लाइक करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा